Hello friends, welcome back to our YouTube channel. So guys, आज इस वीडियो में हम MCQs on ecology के टॉपिक करेंगे। इसमें MCQs डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट ज़रूर करना, अपना फीडबैक ज़रूर देना कि वीडियो कैसा लगा। अगर आपको कोई भी क्यूरी है, आपको पूछना चाहते हैं तो हमसे पूछ सकते हो कमेंट में। आप हमें डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हो, Instagram, फेसबुक ग्रुप और फेसबुक पे ऐड भी कर सकते हो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो इंपॉर्टेंट Pdf के लिए। सो गाइस, जो आज का ये वीडियो है MCQs on ecology, ये रेलेवेंट रहने वाला है आपका फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए, SUB INSPECTOR के लिए। अब फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में मैं बताऊं कि ये टॉपिक जो साइंस में भी है और ये टॉपिक आपका जीके में भी है, ठीक है, दोनों में सेम टॉपिक है और आपका ये दोनों में हेल्पफुल रहेगा। SUB INSPECTOR की बात करूं तो ये तो ओनली साइंस में है, तो उनके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आप इसको एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप SUB INSPECTOR finance account assistant की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके लिए ये सब इम्पॉर्टेंट रहने वाला है आज का लेक्चर। तो ये क्वेश्चन जो हम आज करवाएंगे आपको, ये लूसेंट की बुक से करवाएंगे। इंपॉर्टेंट होते हैं जो प्रीवियस ईयर्स आज जितने भी ऑल इंडिया में एग्जाम होते हैं, चाहे I S level का, एम टी एस से लेके I S level तक जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, सारे एग्ज़ाम के जो क्वेश्चंस होते हैं इसके रिलेटेड जितने भी, इस टॉपिक के रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आए होंगे वो हम इस वीडियो में आपको कवर अप करवाएंगे। तो चलिए, ये हमारा पार्ट वन है। अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो पार्ट टू भी हम आपके लिए जल्दी ही लेके आएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। Term ecology is first given by, जो टर्म इकोलॉजी थी वो किसके द्वारा दी गई थी फर्स्ट टाइम? तो आप सभी का आंसर ये होगा कि सर एन एस हैकल द्वारा दी गई थी एटी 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 सिक्स में, बट ये इसने बाद में दी थी। सबसे पहले अगर टर्म की बात की जाए तो ये रेटर द्वारा दी गई थी, ठीक है, रेटर थे एक, उनके द्वारा दी गई थी। कब दी गई थी? 1869 में ये दी गई थी। उसके बाद 1886 में इसको क्वाइन किसने किया? अर्नेस्ट हैकल द्वारा, ठीक है, याद रखना, गूगल कर सकते हो इस क्वेश्चन को आप। Study of interrelationship between living organisms and their environment is called. एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की और उसके इन्वायरमेंट में जो इंटररिलेशनशिप होता है उसको क्या बोलते हैं? इकोलॉजी बोलते हैं, ठीक है, इकोलॉजी बोलते हैं। और आपको पता है study of ecosystem is also known as ecology. Great. Next question, lichens which are capable of initiating ecology succession. Ecological succession क्या होता है इसमें आपको पता है, अ, एक तो प्राइमरी सक्सेशंस होता है, एक सेकेंडरी सक्सेशंस होता है। प्राइमरी में आपको पता क्या होता है कि जब आ, कोई बेर एरिया होता है, यहाँ पे कोई लाइफ नहीं होती है, अर्लियर में कोई लाइफ नहीं होती है, तो वहाँ पे एक नया अपना हैबिटेट सेटअप करना, उसको प्राइमरी सक्सेशन बोलते हैं। सेकेंडरी में क्या होता है कि पहले आपकी कोई लाइफ चल रही है, डिस्ट्रक्शंस हो जाती हैं, फ्लड्स आ जाते हैं और ख़त्म हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, उसके बाद एक और नई लाइफ आती है, उसको हम सेकेंडरी सक्सेशन बोलते हैं। तो लीचन्स भी यहाँ पे होते हैं which are capable of initiating ecological succession even a bare rock, bare rock होगी आपकी, यहाँ पे कुछ नहीं होता है। और एक्चुअली ये सिम्बायोटिक एसोसिएशंस ऑफ किस किस के साथ होता है, लीचन्स होगी, एल्गी होगी और आपकी फंगी होगी, ठीक है, ये तीन चीज़ें होती हैं। उसके बाद बोल रहा है term ecosystem is first given by, term ecosystem है जो किसने दी थी, ये दी थी टांसले द्वारा, ठीक है, एजी टांसले द्वारा। ये कब दी दी गई थी ये आपने मुझे कमेंट करके बताना है। अब आता है कि व्हाट इज़ पैरासिटिज्म। देखिए Jkssb का कोई हमें भरोसा नहीं है, आप देख सकते हो एमडीएस में ये क्वेश्चन आया तो बड़ी बात नहीं है कि ग्रेजुएशन में भी एग्जामिनेशन में पास। अब बात आती है व्हाट इज़ पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म क्या है, देखिए ये जो क्वेश्चन है आप देख सकते हो, ये question JK SSC MDS में ये पूछा गया है 2017 में, तो ये क्वेश्चन Jkssb ज़रूर पूछ सकती है। देखिए पैरासिटिज्म ये आपने पढ़ा होगा जब आपने न्यूट्रिशन पढ़ा होगा, उसमें ये चीज़ ज़रूरी पढ़ी होगी आपने। पैरासिटिज्म क्या होता है, associations in which one species is benefited and causes harm to another species. एक ऐसा स्पीशीज, ठीक है, एक ऐसा, आपने इसकी एग्जांपल मुझे याद नहीं आ रही है, आ, नहीं यार याद नहीं आ रही है। ये ट्रीज है, कुछ चीज़, कुछ स्पीशीज ट्रीज में कुछ ऐसी होती हैं जो आ, आपने देखा होगा कि उसका यहाँ नाम नहीं याद आ रहा मुझे, इसके ऊपर ऐसे छोटी छोटी इस तरह से होती हैं, ठीक है। ये क्या करती हैं, इसका सारा जो एनर्जी वगैरह होती है ट्री की, इसको कंज्यूम कर लेती हैं और इसको टोटली हार्म कर देती हैं, ठीक है, ट्रीज़ को, और अपना बेनिफिट ले लेती हैं और दूसरे को हार्म कर देती हैं। इसको बोलते हैं पैरासिटिज्म, ठीक है। जो स्पीशीज़ दूसरे को हार्म करके अपना बेनिफिट कमाती है उसको हम बोलते हैं पैरासिटिज्म। म्यूचुअलिज्म होती है जिसमें दोनों को बेनिफिट रहता है, और एक होती है कम्युनलिज्म, ठीक है, एक और होती है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगा। टू कंपोनेंट्स होते हैं बायो इकोसिस्टम के, एक तो बायोटिक होता है, दूसरा बायोटिक होता है, ये आपको पता है। उसके बाद बोलता है which one of the following is the correct sequence of a food chain. Food chain की सबसे सीक्वेंस क्या है। डायटोमोस की अगर मैं बात करूँ, डायटोमोस आपका आ गया जैसे कि ये छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, किसकी एग्जांपल दूँ मैं आपको, जैसे कि हम्म, याद नहीं आ रहा, छोटा छोटा जीव जंतु समझ लो, ठीक है, कोई इंसेक्ट समझ लो, ठीक है, डायटोमोस। इसमें आपका इसके बाद आ गया आपका क्रस्टेशियंस, क्रस्टेशियंस में आपके आगे केकड़ा आ गया वगैरह इस तरह से। और उसके बाद आ गया आपका ये आ, फिश आ गई, बड़ी वेल समझ लो, ठीक है, फिश आ गई। अब आपको पता है आ, इसको खाएगा कौन, डायटोमोस को क्रस्टेशियंस खाएगा, क्रस्टेशियंस को हेरिंग खाएगा, ठीक है, इस तरह से होता है ये इनका कॉम्बिनेशन। साइंस के वर्ड यूज़ किए, यूपीएससी का क्वेश्चन है। व्योम्स गैसी Biome gasification is considered to be one of the sustainable solution to the power crisis in India. In the context, which of the following statement is correct? Coconut shell, groundnut shell and rice husk can be used to biomass gasification. तो इसका एक ही आंसर है। Which of the following, uh, which of the following constitute a food chain? इनमें से एक फूड चेन को कौन कॉन्स्टिट्यूट कर रहा है? आप देख सकते हो यहाँ पे गोट है, सॉरी ग्रास, गोट खाएगी ग्रास को और गोट को खाएगा ह्यूमन, ठीक है, इस तरह से। Producer of an ecosystem, producer कौन होता है इस चीज़ का आपको पता होता है कि प्रोड्यूसर, आपने लॉ ऑफ एनर्जी पढ़ा होगा, ठीक है, लॉ ऑफ एनर्जी पढ़ा होगा तो इस तरह से पढ़ा होगा, इस तरह से, इस तरह से ये प्रोड्यूसर आ गया, सेकेंडरी प्रोड्यूसर, कंज्यूमर आ गया, territory, primary consumer, secondary consumer और टेरिटरी कंज्यूमर। प्रोड्यूसर क्या होता है? जो कि कन्वर्ट करता है सोशल, सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में, ठीक है। Main source of energy in an ecosystem is sunlight, ये सबको पता है। In ecosystem largest number is that of primary producer का, सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर किसका होता है? प्राइमरी प्रोड्यूसर का सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर रहता है। What is the farming along with the animal husbandry called? Mixed, mixed farming, ठीक है, फार्मिंग के साथ एनिमल हस्बेंड्री करना उसको बोलते हैं मिक्स्ड फार्मिंग। SSC में क्वेश्चन आए हैं। Soil erosion can be controlled by afforestation, ठीक है, उसको कंट्रोल करता है afforestation. Food can be checked out by making flood, sorry flood can be checked out किसके द्वारा? By making dam and planting the tree. ज़्यादा से ज़्यादा हम ट्रीज लगाएंगे और डैम बनाएंगे, इसके द्वारा हम फ्लड्स को कंट्रोल में ला सकते हैं, ठीक है।
जिस एरिया में ज़्यादा फ्लड्स आते हैं वहाँ पे डैम की कंस्ट्रक्शन की जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ क्वेश्चंस इकोलॉजी के रिलेटेड। आई होप आपको अच्छे लगे हो। अच्छे लगेंगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें कि सर इसका नेक्स्ट पार्ट भी हमें जल्दी से जल्दी प्रोवाइड किया जाए। तो नेक्स्ट पार्ट होगा, हम लूसेंट का नहीं लाएंगे, हम एनसीईआरटी बेस्ड लाएंगे, ठीक है। इकोलॉजी के एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन लेके आएंगे आपके लिए। तो वो आपको पता है एनसीईआरटी का रोल ज़्यादा ही प्ले रहता है, तो एनसीईआरटी से ज़्यादा रेलिवेंट रहता है एग्जाम के लिए। तो ये भी आपके लिए हेल्पफुल ही है, क्योंकि आपको पता है प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन आए तो डेफिनेटली इनकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा होती है। कोई भी अगर एग्ज़ाम को आप क्लियर करने चाह रहे हो तो स्ट्रैटेजी आपकी यही रहनी चाहिए कि प्रीवियस ईयर्स आज क्वेश्चन जितने भी होते हैं उनको कवर करना चाहिए और अपना जो मटेरियल्स होता है उसको अच्छे से करना चाहिए। तो चलिए गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही रखूँगा, नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा आपसे। ओके, इसके बाद हम पढ़ेंगे बायोडाइवर्सिटी। जैसे ही हमारा बायो बायोलॉजी इकोलॉजी खत्म हो जाता है उसके बाद हम पढ़ेंगे बायोडाइवर्सिटी, ठीक है, एमसीक्यू डिस्कशन करेंगे। Bye bye.